और चले खबरों में आगे बढ़ते हैं एक्जिट पोल को लेकर के रायपूर से भारतिय जुनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष किरण सिंग देव का बड़ा बयान साब ने आया है और उन्हें कहा कि पूरा देश पहले से इंकित कर रहा था कि हमारे सभी वरिष्ट नेता चाहे वो केंद्र के हो या राज्यके सभी एक बार फिर मूदी सरकार की बात कर रहे थे 400 के पार इस बात को एक्जिट पोल में भी दिखाय ज़ा रहा है वरिष्ट निताओं ने कहा था कि हम 360 से 370 सीटों के साथ देश में सरकार बनाएंगे वहें इस मामले पर जब कॉंग्रस ने सवाल खड़े किये तो उन्होंने कॉंग्रस पर तंज कसते हुए कहा कि पूरे देश में अस्थिरता का बातावरण है और इनके गठबंधन ने देश की जनता को गुमराह करने के लिए ब्रम फैलाने का काम किया था देश की जनता ने इसका मुहतोड जवाब दिया है कि हम जब इस बात को बोलते थे हमारे राश्टी अध्यक शादर्णिय जगत प्रकास नड़ा जी हों हमारे सभी वरिष्ट नेता केंद्रे के और राजी के और एक स्लोगन था कि मोधी हैं तो मुमकीन है और फिर इस बार मोधी सरकार और अब की बार 400 पार तो इस बात को एक्जिट पोल ने भी कल वो दिया है अपना की उसमें जो दिखाया जा रहे है लगबग लगबग सभी चैनलों के एक्जिट पोल आप देखिए और सभी में और 400 प्लस 400 को चुता हुआ और NDA के साथ भारती जनता पार्टी की जो सीट सुरूर से ही कहते रहे हमारे ग्रह मंत्री जी ने भी कहा इस बात को बार बार राश्च्ट अद्यगिन विकाय की हम 360 के आसपास और विश्वद भारती जनता पार्टी की सीटे जीत कराएंगे तो निश्चित रुप से देश की जनता का बहुत बहुत अभिनंदन आभार है